नमस्कार दोस्तों आईए आज हम सभी पानी की सहायता से वजन को कैसे कंट्रोल करना है या कम करना है और शरीर को फीट रखना है इस संबंद में जानकारी प्राप्त करते हैं पानी हमारे शरीर के लिए बोखत महतुपूर है पानी के बीना इंसान जी नहीं सकता है लेकिन गुनगुना या गर्म पानी भी फायदे मंद होता है इसे हम गुनों की खान भी कहते हैं गुनगुना पानी पीने से मोटापा कम होता है मुटापे से परिशान लोगों के लिए गुनगुना पानी बहुत ही हितकारी है खाना खाने के आधे घंटे बाद एक ग्लास गुनगुने पानी को सिप करके पीने से शरीर का वजन कम होता है इसके पीछे तर्क दिया जाता है कि गुनगुना या गर्म पानी शरीर के विशेले ततों को बाहर निकल देता है इससे शरीर की गंदगी तो साफ होती ही है इसके साफ होने का प्रोसेस जो है वो तेज हो जाता है और किड्णी के माध्यम से गंदगी बाहर निकल जाती है इसके अलावा थोड़ा गर्म पानी पीने से कब्ज भी दूर होती है गर्म पानी से नहाने से ठकान मिटती है और तवचा में निखार आता है गर्म पानी के इस्तेमाल से वजन कम करने के साथ-साथ ब्लड सर्कुलेशन भी संतुलित होता है गर्म पानी में निम्बू और शहद मिलाकर पीने से रोग प्रतिरोधक शमता बढ़ती है साथ ही ये मिश्रन वजन कम करने में भी फायदे मंद है किड्नी की सही देख भाल के लिए दिन में यानि कि सुबह शाम दो बार गुनगुना पानी जरूर पीना चाहिए जिससे शरीर में मौझूद गंदगी बाहर निकल जाती है और शरीर साफ रहता है अगर आपको अपना वजन कम करना है तो ध्यान रखना चाहिए कि पानी का इस्तेमाल कैसे करना है आप जब भी पानी ज़्यादा पिएंगे भूख आपको कम लगेगी इस प्रकार से हर रोज आप कम कैलोरीज लेते जाएंगे और जब आप कम कैलोरीज लेंगे तो आपका वेट वैसे ही कम होता जाएगा इसलिए पानी उचित मातरा में पिना चाहिए बहुत ज़्यादा नहीं पिना चाहिए पर उचित मातरा में ज़रूर पिना चाहिए आप सुबह जगें तो दो गलास पानी पिलें इसके बाद खाना खाने से आधे घंटे पहले पानी पिलें आपको जितना पिया जाता है उतना पिलें बहुत ज्यादा न पीएं और नहीं कम पीएं आपको ठीक ठक अराम से कमफर्टेबली जितना पिया जा रहा है उतना पानी पी लीजिए इससे क्या होगा कि आपके पेट से घंदगी तो बाहर आहीं जाएगी इसके साथ साथ आपका पाचन तंत्र मजबूत हो जाएगा और फूख कम हो जाएगी खाना खाने से आधे गंटे पानी पहले पीएंगे तो इसकी वज़ा से आप खाना ज्यादा नहीं खाएंगे तो आपका खाना डाइजेस भी अच्छा होगा और वो शरीर में लगेगा आपका मेटेबलेज्म बढ़ जाता है जिससे की पाचन क्रिया दुरूस्त रहती है केलोरी जब तेजी से बर्न होगी तो आपका वज़न नियंतरित रहेगा कंट्रोल रहेगा इसके अलावा आप रात को भी पानी पीजिए सोने से पहले खाना खाने के एक घंटे बाद जरूर पानी पीना चाहिए अगर आप ऐसा नियमित रूप से करत होगा केवल पानी से और यह नेचरली होगा इससे कोई भी आपको आपकी बोड़ी पर साइड इफेक्ट नहीं होगा थोड़ा तेजी से आप वज़न को कम करना चाहते हैं तो आप निम्भू मिक्स कर सकते हैं सुबह जो आप कुनगुना पानी पीए उसमें एक निम्भू होता है आपका वेट लॉस होता है तो दोस्तों ये था आज का हमारा देशी नुस्खा पानी के सहारे आप अपने वज़न को कम कर सकते हैं अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्तोपून जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यभाद नमस्का जान के लिए नमस्कारियों को बार दोस्तों यादी नुड़ेंगे।